Hello and welcome to the session. आज करेंगे question of the day. एक क्वेश्चन आपके लिए लेके आए हैं, जबरदस्त बढ़िया बेहतरीन क्वेश्चन है। मेरे बारे में कुछ भी जानना है तो आप स्क्रीन से जान सकते हो। हमारे सामने क्वेश्चन है, ये सिलोगिज्म का क्वेश्चन है, ठीक है ना। मैं बहुत कुछ समय के लिए स्क्रीन से आउट जा रहा हूं, आप इसको सॉल्व करना पॉज करके और फिर आंसर चेक करना कि हमारा आंसर और आपका आंसर क्या सेम है या नहीं, ठीक है। चलो तो इसको सॉल्व करते हैं फटाफट से। क्या लिखा हुआ है? Only a few A are B. A का कुछ हिस्सा बी है और कुछ हिस्सा ए का बी नहीं है, ठीक है। इसके बाद क्या लिखा है? Only a few B are C, only a few B are C, only a few B are C. फिर क्या है हमारे पास में? ओनली डी आर ई। अभी ना तो हमारे पास डी है ना ई, तो इसको छोड़ दो। No C is E, no C is E, no C is E, ठीक है। फिर है only D R E, only D R E. Only D R E का मतलब क्या होता है? All E R D, all E R D, all E R D, ठीक है। अच्छा, ई किसमें है? ई है ओनली के अंदर। ई क्या है? ओनली के अंदर है, मतलब ई रिस्ट्रिक्टेड है, ठीक है। फिर लिखा हुआ है some A are not D, A का कुछ हिस्सा, ए का कुछ हिस्सा डी नहीं है, ए का कुछ हिस्सा डी नहीं है। ये आपने कंप्लीट डायग्राम बना लिया। अब जरा एक एक करके कंक्लूजन पढ़ते हैं। क्या लिखा है? Some D are not A, D का कुछ हिस्सा ए नहीं है। क्या ये सही है या गलत है या सी एन डी है? तो ये बिल्कुल सही है। क्यों सही है समझना। डी का वो हिस्सा ए नहीं है जो ई है। क्यों? क्योंकि ई तो भैया किसी से भी रिलेट नहीं करेगा ना सिवाय डी के। ई तो किसी से भी रिलेट नहीं करेगा, तो डी का वो हिस्सा जो ई है वो कभी भी ए नहीं है। तो ये क्या हो जाएगा आंसर? ये हो जाएगा सही। चलो भाई, फिर क्या लिखा है? Some C are A is a possibility. C का कुछ हिस्सा ए हो जाए, क्या इसकी संभावना है? बिल्कुल है, ये भी सही है, ठीक है भाई। इसके बाद लिखा है some B, some D R B, D का, डी का कुछ हिस्सा बी है। क्या डी का कुछ हिस्सा बी है? पता नहीं। क्या है? पता नहीं, सी एन डी, ठीक। अच्छा, फिर लिखा है some D are not B, D का कुछ हिस्सा बी नहीं है क्या? बिल्कुल, डी का वो हिस्सा जो ई है वो कभी भी बी नहीं है, तो ये भी सही हो गया। तो आंसर क्या बनेगा? पहला, दूसरा और चौथा फॉलो करेगा। क्या? पहला, दूसरा और चौथा फॉलो करेगा। आपके पास में ऑप्शंस क्या है? ओनली वन फॉलो नहीं, Only one and second follow, नहीं। Only one and either three और फोर फॉलो, नहीं, ठीक है। Only three does not follow, हाँ ये हो सकता है, क्यों? क्योंकि थ्री डज नॉट फॉलो हुआ है, पहला दूसरा और चौथा सही हो गया है, तो ये आपका आंसर बन जाएगा। None of the given option नहीं, हमारे पास में एक ऑप्शन मिल गया है हमें, ऑप्शन नंबर फोर इसका सही जवाब है, ऑप्शन नंबर फोर इसका सही जवाब है। बेहतरीन तरीके से आप सभी लोगों ने इस क्वेश्चन को किया। ऐसे ही हर एक दिन आपको एक बढ़िया सा बढ़िया क्वेश्चन ला के देता रहूंगा। क्वेश्चन की इंटेंसिटी अच्छी होगी, हलवा क्वेश्चन नहीं, question of the day में इंटेंसिटी वाला क्वेश्चन रहेगा, इंटेंसिटी अच्छी रहेगी, मतलब उसकी वर्थ होगी, उस question of the day की वर्थ मिलेगी आपको। बाकी मेरे साथ कनेक्ट होने के लिए फ्री सेशंस आप देख सकते हो। मेरे क्वांट्स का एक फ्री सेशन होता है सुबह साढ़े आठ बजे, reasoning का एक फ्री सेशन होता है सुबह दस बजे। ये दोनों के दोनों फ्री सेशंस स्पेशल क्लास पे होते हैं। So do join these sessions, और आपको इन सेशंस का लिंक टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। So do join this Telegram channel also. Telegram channel का लिंक आपको यहां पे दिख रहा है, सर्च कर लेना, मिल जाऊंगा मैं, ठीक है। चलो थैंक यू सो मच, आज के सेशंस में इतना ही। बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखिएगा अपना, लाइक और शेयर जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है, बाय।